आइए आज बात करते हैं वैद्युत धारिता और डेफिनेशन की। जैसे कि आपको पता है, किसी चालक की जो वैद्युत धारिता होती है उसको हम परिभाषित करने के लिए यह कह सकते हैं कि चालक की वैद्युत आवेश की संग्रहण करने की क्षमता, यानी कोई चालक कितना आवेश संग्रहित कर सकता है और किसी विभव पर हम उस चालक में कितने आवेश रख सकते हैं, इस बात को हम कह सकते हैं उस चालक की विद्युत धारिता। यानी हम ऐसा कह सकते हैं कि यदि किसी चालक को हम Q आवेश जाए अनुपाती होगा वोल्टेज के V के, और हम कह सकते हैं यहाँ पर Q is equal to C V। ये C का मतलब है वह चालक जहां पर हम आवेश संग्रहित कर रहे हैं किसी एक वोल्टेज पे, या यह एक कांस्टेंट मान है जिसके मान को हम चालक की विद्युत धारिता कहेंगे। और कह सकते हैं यहाँ पर अगर हम C को इधर ले लें तो C बराबर Q बटे V, यानी कि किसी चालक की वैद्युत धारिता चालक को दिए गए आवेश तथा चालक के विभव में होने वाली वृद्धि के अनुपात को कहते हैं। अगर हम इसका मात्रक देखें तो धारिता का मात्रक हो गया कूलाम पर वोल्ट, या इसको हम फैरेड से भी दर्शाते हैं। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक फैरेड बराबर एक कूलाम पर वोल्ट, या एक फैरेड उस चालक की वह धारिता होगी जिसको एक कूलाम आवेश देने पर उसके विभव में एक वोल्ट की वृद्धि हो जाती है। अब चूंकि हम जानते हैं यहाँ पर जो आवेश है वो एक बड़ा मात्रक है, इसलिए जो फैरेड वैद्युत धारिता का मात्रक होगा यह मान भी बड़ा होगा, इसलिए हम यहाँ पर धारिता का मात्रक लेंगे वो माइक्रोफैरेड और पिकोफैरेड में लेंगे। जैसे कि हमें पता है एक microfarad is equal to ten power minus six farad या एक picofarad is equal to ten power minus twelve farad. अब हम कह सकते हैं कि यदि हमें किसी भी चालक की धारिता निकालनी है तो हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर की, एक गोलीय चालक की धारिता कैसे ज्ञात करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर चित्र में देख रहे हैं कि माना कि हमारे पास एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है जिसकी त्रिज्या A है और उसे K परावैद्युतांक वाले माध्यम में रखा गया है। ये K कोई भी मीडियम हो सकता है, जैसे कि कोई कांच हो सकता है या कोई वैक्स हो सकता है। अब हम कह सकते हैं कि यदि हम गोलीय चालक को कोई धन आवेश Q दें जो कि बाहरी पृष्ठ पर एक समान रूप से हम मान लेते हैं कि यह वितरित है, तो बिंदु के इस चालक के प्रत्येक बिंदु पर समान विभव होगा। इस कारण गोलीय चालक से निकलने वाली जो विद्युत बल रेखाएं हैं वो प्रत्येक बिंदु पर गोलीय चालक के पृष्ठ के लंबवत होंगी और हम कह सकते हैं कि जो गोलीय चालक के केंद्र त्रिज्याओं के अनुदिश दिखाई देंगी। या अगर हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि यदि गोलीय चालक का पृष्ठ या गोलीय चालक के बाह्य पृष्ठ किसी बिंदु पर वैद्युत विभव ज्ञात करना है तो उसके लिए हम कह सकते हैं V is equal to one upon four pi epsilon naught Q बटे के ए, जहां पर K हमने उस मीडियम का कांस्टेंट लिया है। यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि यदि गोलीय चालक की धारिता हमने C मान ली तो C बराबर, जैसे कि हमने पीछे निकाला, Q बटे V, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं V का मान अगर हम यहाँ पर रख दें तो V का मान रखने पे ये C बराबर हो जाएगा Q बटे Q बटे four pi epsilon naught K A। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर की जो कैपेसिटी है वो C is equal to हो जाएगी four pi epsilon naught K A farad. गोलीय चालक की धारिता चालक की त्रिज्या के अनुक्रमानुपाती होती है, जैसा कि यहाँ पर इस इक्वेशन से पता चलता है। अतः हम कह सकते हैं किसी माध्यम के गोलीय चालक की धारिता चालक के निर्वात या वायु में उसी चालक की धारिता के अनुपात का माध्यम के बराबर होती है। या हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हम अगर परावैद्युतांक नियतांक के का मान ज्ञात करें तो वो हम कह सकते हैं C बराबर four pi epsilon naught A या C बट्टे सी नॉट बराबर के। अब हम इसी प्रकार से किसी चालक की पोटेंशियल एनर्जी ज्ञात कर सकते हैं, यानी अगर हमारे पास कोई आवेशित चालक है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी वो भी ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने अभी देखा कि किसी चालक को आवेशित करने पर कुछ कार्य करना पड़ता है, यह कार्य आवेशित चालक में वैद्युत ऊर्जा उत्पन्न करता है या विद्युत ऊर्जा के रूप में संचित होता है। तो चालक को आवेशित करने के लिए जो संपूर्ण कार्य करना पड़ता है वह चालक की ऊर्जा होती है। अब यहाँ पर हम मान लेते हैं कि माना हमारे पास कोई चालक पर हमने क्यू आवेश दिया और उसे छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया, और यदि हम कह लें कि किसी चालक का अगर हमने विभव शून्य से ऊपर तक ले जाना है, किसी, अ, वी पॉइंट तक ले जाना है, तो उस चालक का जो पहला आवेश का भाग होगा उसके द्वारा जो किया गया कार्य होगा उसी कार्य को हम कह सकते हैं कि कार्य करते समय आवेश के अन्य भाग को क्या करेंगे, प्रतिकर्षित कार्य करेंगे, यानी वहां पर आवेश के विपरीत कार्य करेंगे, और जब वो अधिक से अधिक कार्य करेंगे तो यह एक उच्च विभव पर पहुंच जाएगा। तब हम कह सकते हैं कि यहाँ पर आवेश एक मैक्सिमम पोटेंशियल तक जब पहुंचेगा तो वहां पर जो संचित ऊर्जा होगी वो उसकी स्थितिज ऊर्जा के रूप में होगी। तो जैसा कि हमने, अ, यहाँ पर देखा कि चालक को क्यू आवेश देने पर चालक द्वारा किया गया कार्य या आवेश द्वारा किया गया कार्य W बराबर होगा आवेश गुणा एवरेज पोटेंशियल यानी औसत विभव। तो एवरेज पोटेंशियल हम कह सकते हैं यहाँ पे वो होगा zero plus V by two, यानी वी को हमने मैक्सिमम लिया और जीरो को मिनिमम लिया, तो दो पोटेंशियल के बीच का जो हमारा एवरेज पोटेंशियल है वो हो गया आपका we by two. तो जो W हो गया वो हो गया one upon two Q V. यही कार्य आवेशित चालक के पृष्ठ पर स्थिति ऊर्जा के रूप में संचित होगा। हम कह सकते हैं कि यह स्थिति ऊर्जा ही होगी, U बराबर one upon two Q V. अब हम यहाँ पे V का मान रख सकते हैं, V is equal to Q बटे C होता है, तो हम यहाँ पर, अ, कह सकते हैं कि U is equal to one upon two Q square बटे C, और अगर हम यहाँ पे Q का मान रख लें सी वी के बराबर तो U is equal to हो गया one upon two C V square. हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि चालक को अगर हम कोई आवेश देंगे तो वहां पर जो चालक के समीपस्थ विद्युत क्षेत्र होगा उस पर जो संचित ऊर्जा होगी उसको हम उसके द्वारा किए गए कार्य से नाप सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि इसका मान हमारे पास होगा U is equal to one upon two C V square.